पर आदमी पार्टी को यूप का चिनाव लड़ना चाहिए ह। मैंने उनसे पूछा कि हमारी छोटी सी पार्टी ये कैसे करेगी तो उन्होंने का यूपी की जनता अब इन पुरानी पार्टियों से बिलकुल तरस्त हो चुकी है। यूपी के लोग ही आगे आएंगे, आम आदमी पार्टी के साथ जुडेंगे और यूपी को अपनी जागीर समझने वाले इन बड़े बड़े जन्ताओं को हराएंगे। यूपी में हर पार्टी की सरकार आएंगे, लेकिन अपने घर भरने के सिवा किसी ने यूपी के लिए कुछ नहीं किया। आज छोटी-छोटी सोविधाओं के लिए यूपी के लोगों को दिल्ली क्यों आना पड़ता है। अगर कानपुर में रहने वाले किसी परिवार को अपने बच्चे के लिए अच्छा कॉलिज चाहिए, तो उसे दिल्ली भीजना पड़ता है। गोरखपुर में रहने वाले किसी गरीब परिवार को अपने माता-पिता का इलाज करवाना है, तो उसे दिल्ली आना पड़ता है. आखिर क्यों? क्या भारत का सबसे बड़ा राज्य, भारत का सबसे बड़ा विकास-शील राज्य नहीं बन सकता, विक्सित राज्य नहीं बन सकता? मैं पूछना चाहता हूँ, कि अगर दिल्ली के संगम विहार में महला क्लिनिक बन सकता है, तो क्या लखनव के गोमती नगर में महला क्लिनिक नहीं बनाया जा सकता? अगर दिल्ली के सरकारी अस्पताल देश के सबसे बहतरीन अस्पताल बन सकते हैं, तो यूपी के सर अगर दिल्ली के लोगों को मुफ्त बिजली मिल सकती है तो यूपी में लोगों को मुफ्त बिजली क्यों नहीं मिलनी चाहिए यूपी के लोगों के इतने जाधा बिल क्यों आ रहे हैं अगर दिल्ली के सरकारी स्कूलों में बच्चों को प्राइवेट स्कूलों जैसे सुव इधाई मिल सकती हैं, तो यूपी के सरकारी स्कूल इतने बदहाल क्यों हैं? अगर दिल्ली में महिलाओं की सुरक्षा के लिए हर महले में CCTV कैमरे लगाई जा सकते हैं, तो यूपी में हर दिन हमारी बहनों के साथ दुश्कर्म क्यों होते हैं? यूपी में हमारी बहनों की सु प्रश्ट नेता, यूपी के लोगों ने हर पार्टी के लोगों पर विश्वास करके उन्हें मौका दिया, पर उन पार्टियों ने लोगों की पीट में छुरा घूपाया, सरकारे आई, सरकारे गई, मगर हर सरकार ने पिछली सरकार का ब्रश्टाचार का रेकॉर्ड यूपी के लोगों को आखिर में क्या मिला? कुछ लोग पूछेंगे कि उत्तर पर्देश में इतनी सारी पार्टी में आएं आम आदमी पार्टी अलग से क्या लेकि आएगी? आज यूपी की राजनीती में एक ही चीज की कमी है सही और साफ नियत की और वो किवल आम आदमी पार्टी के पास है इसी साफ नियत से हमने दिल्ली बदल के दिखाई है दिल्ली में हमने साबित कर दिया कि सरकारों में पैसे की कमी नहीं होती नियत की कमी होती है दिल्ली के लोग चाते थे कि उनकी जिन्दगी बहतर हो उनके बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले, उनके परिवार को अच्छी स्वास सेवाई मिले, उनको एक इमानदार सरकार मिले इसलिए दिल्ली के लोगों ने लगातार तीन बार दिल्ली में आमागी पार्टी को चुना ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि दिल्ली में लोगों को पहली बार काम होते हुए दिखा और उन्हें एक इमानदार सरकार मिली जो उनके लिए उनके साथ मिलके काम करती है आज हर यूपी निवासी एक इमानदार और साफ नियत वाली सरकार चाता है जो केवल आम आदमी पार्टी दे सकती है इसलिए आम आदमी पार्टी 2022 के उत्तर परदेश विधाल सवा चुनाव लड़ेगी दिल्ली के लोगों ने आम आदमी पार्टी को एक मौका दिया था उन्हें आज आम आदमी पार्टी से इतना प्यार हो गया के दिल्ली वाले अब बाकी सारी पार्टियां भूल गए आप भी आम आदमी पार्टी को एक मौका दे के देखिए मैं यकीन दिलाता हूँ उत्तर परदेश वाले भी बाकी सारी पार्टियों को भूल जाएंगे समस्कार